पॉलिटिकल साइंस को अपने किस तरह से प्रपेर करना है बट पिफोर वी गेट स्टार्टेट प्लीज सब्सक्राइब और उसके बाद हैं मुस्लिम पॉलिटिकल थाट्स जे पाद बहुत है मुस्लिम पॉलिटिकल थाट्स बहुत इमपोर्टिकल फिलोसेफर्स जो पॉलिटिकल फिलॉसोफर्स है उनको प्रिपेर करना बहुत इंपोर्टन्ट है लेकिन इनको prepare करने से पहले आपके पास political science से related कुछ concepts होने चाहिए If you are a student of political science तो आपको पहले से बहुत सारे concepts का पता होगा और आप direct philosophers को prepare कर सकते हैं But if you are a beginner और आपने इस से पहले political science नहीं पढ़ी तो आपने क्या करना है कि पहले आपको कुछ concepts होने चाहिए Books कौन कौन सी चाहिए political science के लिए वो हम पहले एक वीडियो में discuss कर शुके हैं तो state system इस concept का आपको पता होना चाहिए sovereignty क्या होती है ये पता होना चाहिए monarchy, democracy, dictatorship, totalitarianism, unitary, federal, confederation, presidential, parliamentary इन सारे forms of government का आपको पता होना चाहिए अगर आप चाहें तो ये political science by मज़रूल हक वाली book से prepare कर सकते हैं या before preparing philosophers या फिर अगर आप चाहें तो इनके simply concept ले ले लें सिर्फ कहीं से भी google से ले लें और capitalism, marxism, communism, socialism, fascism, nationalism इन सब चीजों का भी आपको पता होना चाहिए ये करने के बाद इधर इसनको fully prepare करने के बाद या फिर इनका concept आपको पता होना चाहिए उसके बाद आपने आना है political philosophers की तरफ Western political thoughts, Western political philosophers में पहले जो आपने philosophers को prepare करना है which are important वो है Plato, Aristotle, Machiavelli, Montesco, Hobbes, Locke, Russo, Mill, Bentham, Hegel, Marx, Lenin, Mao और Fukuyama इनको आपने बहुत अच्छे तरीके से prepare करना है और जब भी आप philosophers को prepare करें आप उनका थोड़ा सा आपस में एक दूसरे के साथ analysis करें जिनकी थोड़ी थोड़ी मिलती जूलती हो उनको आपस में आपने analyze करना है कि क्या जीवें इनकी मिलती है और कहां पे इनकी जो philosophy है वो थोड़ी differ कर रही है Then comes Muslim political thoughts Muslim political philosophers में फाराभी, अल्मवार्दी, इमाम घजाली, इबन तैमिया, निजाम अल्मुल्क, इबन खुल्दोन, शाह लियुल्ला, अल्लामा इपाल इनको आपने prepare करना है Philosophers वाला portion आपका जब prepare हो जाएगा तो फिर जो remaining चीज़ें हैं, जो part B की हैं, वो सारी आपने prepare करनी है फिर बात करेंगे जो political science का paper 2 है इसके अंदर सबसे पहले जो comparative and analytical study of political systems है इसमें political systems है USA, UK, France and Germany के इसमें से आपने सबसे पहले UK का करना है prepare और उसके बाद USA का political system prepare करना है books कौन से चाहिए, वो एक और video के अंदर हम discuss कर चुके हैं आपको i button में भी इसका link मिल जाएगा और description box में भी UK और USA का prepare करने के बाद आप France का prepare करें and then Germany का फिर है ये global and regional integration इसके अंदर जो चीज़ें हैं वो बहुत सारी आपकी cover हो रही होंगी Pakistan affairs के अंदर भी so that we suggest के जब भी आप CSS के तैयारी शूरू करें आप start करें पाकिस्तान affair से उससे फाइदा ये होगा के आपका एक subject नहीं आपके और भी बहुत सारे subjects के जो areas होंगे वो cover हो रहे होंगे आगे बढ़ने से पहले एक नज़र हमारे social media accounts पर you can also follow us on our social media platforms क्या आप जानते हैं के आज का दिन तारीख में क्यों एहम है अगर नहीं तो हमारे Instagram पेज पर आईए यहां आपको हर दिन की तारीख से मतालिब मालूमात मिलेंगी हमें Twitter पर follow कीजिये हमारा handle है add the gk questions we have also created a whole playlist on essay writing on our YouTube channel go and check it out you can also send us your queries on our email all the links are given in the description box below फिर है comparative and analytical study of political systems इसके अंदर आपने India, Iran, Turkey, China इनको पहले prepare करने हैं Malaysia को end में फिर है political system, political movements in India इसमें से भी सरसेयद अहमद खान, इकबाल और काइद आजम महुम्मद अली जिना यह आपके पाकसान अफेर्स के अंदर prepare हो चुके होंगे अगर आप detail में पाकसान अफेर्स में इनको कर चुके हैं तो यह वहीं से आपके prepare हो जाएंगे तेन अगेन जो यह वाला part है जिसके अंदर constitution making है यह भी अगर आप हामिद खान वाले book में से detail में कर रहे हैं पाकसान अफेर्स में तो most of the things वह वहीं पे सारी आपकी cover हो जाएंगी और आपको दुबारा यहाँ पे नहीं करना पड़ेगा फिर international relations इसके अंदर भी जो चीज़ें पाकसान अफेर्स में cover हो गई हैं वो वहीं से हो जाएंगी और जो रह लें हैं वो आप cover कर लें पेपर 2 के अंदर सबसे पहले आपने constitutions cover करने हैं इसके इलावा अगर आप ने political science के साथ constitutional law opt किया है तो आपको वह करने में भी फाइदा होगा क्यूंकि उसके अंदर भी constitutions होते हैं और वह आपका overlap हो जाएगा political science के paper 2 के साथ तो यह सारी discussion थी political science की preparation के हवाले से अगर आप PMS की preparation कर रहे हैं तो उसमें भी more or less यही syllabus होगा आप उसके लिए भी इसी तरीके से तैयारी कर सकते हैं वी होप कि आपको इस वीडियो से फाइदा हो प्लीज लाइक इट, कॉमेंट और शेर इट और सब्सक्राइब दे चैनल थैंक यू फॉचिंग